आज हम बनाइए जैसे नान को फ्राइए करते हैं आसे अलो वाली बनाइए तो उसके लिए में जाहिए एक अदर पोटेटों और एक अदर ओनी ये पोटेटो को मैंने बरीक शेव में इस तरह काट लिया है अब अपनी मज़ी से जैसे चाहे इसको समाल चकोर पीस में में छोट छोटे काट सकते हैं यह मैंने काट लिया है अब एक अदर प्याद इसको काटते हैं अब तो ना देगा हम प्याद को छोट छोटा बरीक काट ले अब ही हमारे बार दोधर मिर्चे हैं और यह थोड़ा सब दनिया जो हम इसमें इसमाल करें कि इसको भी छोड़ा परीपरी काट जाते हैं अब इसमें अपनी पसंद के दूसरे वेजिटेबल भी डाल सकते हैं जैसे बेंगेन उगरा गोबी या गजर जो भी आप चीज पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं यह तो गर्मे अमर्जनसी के लिए मसलें कुछ भी ना हो तो आप इसको बना सकते हैं मुझे बूप लगी थी करें तो हूँ जो डासालन उसको बनने में दे देए थी तो मैंने का चलो यही बनाते हैं और आप दोस्तों के साथ अपनी ड़ास्पी शेयर करते हैं चार कर देते हैं चार चमाच बेसन अब इसका मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा जीरा अब यह साब पिसा हुआ जीरा थोड़ा सा डालेंगे इसमें यह पिसा हुआ दनिया है और इसके बाद थोड़ा सा जीरा मॉट्टो डालेंगे इसमें इसमें साब दनिया यह जीरा मॉट्टो है जीरा मॉट्टो अब सुर्ख मर्च डालेंगे आप डाल सकते हैं जितनी आप खाना पसंद करें अब आखर पर नमक शामल करेंगे यह भी आफस बेजाइका इसमाल कर सकते हैं कमजा ज्यादा अब हम इसमें वाटर डाल कि इसका पेस्ट बना लेंगे पेस्ट को ज्यादा गाड़ा नहीं करना यह हल्का सा जैसे पर कोड़ों का होता है उससे भी थोड़ा सा इसको नरम कर लें ताके जो ब्रेट है आपकी वह अच्छी तरह इसमें जजब हो जाए उसको सारा जो मुटीरियल है वह इसको लग जाए बेसन मुझे थोड़ा से कम लग रहा था हम दो चमर्च और इसमें एड़ कर लेंगे बेसन के तब लेंगे कि अब लेंगे तो दोस्तों हमारा जो मटीरियल है वह बिलकु रैडी हो चुका है अब हम इसको ब्रेट को इस पिल गार के तो फ्राइ करने के लिए बिलकु रैडी है अब यह चार अदर ब्रेट के श्लाइद ले लिए है और इसको अब डिप करेंगे यह से लगाएंगे आल भी गर्म हो चुका है हमारा प्राफल लगाता है अब है अब है इसको प्राइब होने के लिए डालल दीया नहीं है यह बहुत ही इस और असान रस्पिया इसको जुरू ट्राइक करेंगे लगा विए इसको यह देखें यह प्राइब हो रई है इसको हम लो आच पर थाने करेंगे तो जल जाएगा और जो पताटी तो हम लो आच में कर देंगे साइड तो यह देखें दोस्तों कैसा बढ़ रहा है यह आप ट्राइब करेंगे तो आपको बहुत ही मज़ेदार लगेगी बहुत ही एजी है कोई भी दर चीज गरमे ना हो तो पटेटो और ओनियन गरा हर गरमे होते हैं बेशन और ब्रेट भी तो आप इसको ट्र करने नहीं तो ज्यादा में करेंगे हाई आँच पे तो वो चल्दी जल जाएगा अंदर से जो पटेटो के रहा है वो थोड़ से कच्छी रह जाएंगे जीली बीबा में कैसा बना है बेटा जैंश की जैंबी ओके बारी कुट थैंक्यो तो यह साथ में दही भी आए दही क जाए चाह सबस्की छाए जबदाज होदा आज जो जो टाइप कीजिए गाए बच्छों को स्कूल के रिए ये बहुत एजी रहते है आप इसको अगर में कुछ बीना हो पाइंदास में बन सकती आप जो टाइप कीजिए गाए